तो आ गया ना देखते ही मुंह में पानी। तो आज हम आपके साथ में शेयर करेंगे तीखा मीठा चटपटी और बहुत ही टेस्टी सा hari mirch Ka Achar। कोई भी सीज़न हो हम इस हरी मिर्च के अचार को डाल सकते हैं। हर किसी को ये अचार पसंद होता है, चाहे हम दाल चावल बनाएं, चाहे हम छोले भटूरे बनाएं, चाहे हम पूरियाँ बनाएं, हम कोई भी डिश इंजॉय करें उसके साथ में hari mirch Ka Achar तो मस्ट है। बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही यूनिक तरीके से आज हमने आपको ये बनाकर बताया है, इसलिए वीडियो पूरा फुल वॉच कीजिए। तो अस्सलाम वालेकुम जी, best cook with ahid में आपका स्वागत है। जो भी हमारे नए व्यूअर्स हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें आगे बढ़ने में मदद कीजिए। तो सबसे पहले हम 250 ग्राम जो है हरी मिर्च लेंगे, इस तरीके की लेंगे। अगर आपको थोड़ी इससे मोटी लेना है तो मोटी ले सकते हैं, छोटी लेना है तो छोटी ले सकते हैं। हमारे पास में जो अवेलेबल है हमने वो इस्तेमाल किया। तीखी भी ले सकते हैं और फीकी भी ले सकते हैं। और हमने इसे इसकी जो डंडिया है वो तोड़ ली है और इसे अच्छे तरीके से वॉश किया और इसे एकदम सूखा कर लिया। ये एक ज़रूरी पॉइंट है कि हमें इसे एकदम सूखा लेना है ताकि ये ख़राब ना हो। और फिर इसे बीच में से हम कट कर लेंगे। अब यहाँ पर हम कुछ मसाले लेंगे, जैसे मसालों में 1 टेबलस्पून पीले वाली राई दाल लेंगे, 1 टेबलस्पून साबुत धनिया लेंगे, हाफ टी स्पून ज़ीरा लेंगे, हाफ टी स्पून मेथी लेंगे, हाफ टी स्पून कलौंजी लेंगे। और जो ये राई होती है, अगर आपके पास में इस तरीके की ना हो तो जो होल होती है यानी जो साबुत होती है ना, वो भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि हम इसे ग्राइंड ही करेंगे। तो ये 4 से 5 हम स्पाइसेस इसमें लेंगे, कोई ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत नहीं। और इसे एक साथ ही पैन में हम डाल देंगे और डालने के बाद में इसे हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना, जो पीली राई दाल होती है ना बहुत ज़्यादा जल्दी जल जाती है, तो हमें थोड़ा धीरे धीरे रोस्ट करना है, सिर्फ 2 से 3 मिनट और हल्की आंच पर, ताकि ये जले ना, क्योंकि जो इसमें धनिया है ना तो वो थोड़ा टाइम लगता है, जो राई दाल है वो जल्दी जल जाती है। तो इसलिए हमें बहुत ही एहतियात से और बहुत ही ध्यान से इसे रोस्ट करना है। और जब रोस्ट करते हैं तो इतनी अच्छी खुशबुएँ इसमें आती है बहुत, और कोई और स्पाइसेस डालने की ज़रूरत ही नहीं है, बस इसी चीज़ से ये अचार बनकर रेडी हो जाएगा। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और थोड़ा इसे ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद में इसे दरदरा पीस लेंगे। जो हमारे पास में ग्राइंडर होता है ना, हम उससे भी पीस सकते हैं और इससे भी। तो हम राई दाल हम थोड़ी सी और लेंगे, इसमें थोड़ा सा और ज़ीरा लेंगे। इसमें 1 टीस्पून जितना हम कश्मीरी लाल मिर्च लेंगे, अगर अवेलेबल हो तो इस्तेमाल कर सकते हो, वरना सादी भी कर सकते हो। जो अपने पास लाल मिर्च होती है ना, हाफ टी स्पून है तो हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम यूज़ करेंगे। और हाफ टी स्पून सिट्रिक एसिड जो नींबू सत होता है ना, वो यूज़ करेंगे। अगर आपके पास में ना हो तो हम आखिरी पे आपको बताएंगे कि क्या यूज़ करना है। 2 टीस्पून भर के यानी 1 टेबल स्पून भर का हम चीनी यूज़ करेंगे, जिससे कि एक जो तीखापन होता है मिर्ची का तो उसे बैलेंस हो जाए। और इसे थोड़ा सा दरदरा पीस के साइड में रख देंगे। अब हम क्या करेंगे, गैस ऑन करेंगे और गैस पर एक पैन रखेंगे। इसमें हम एक कप भर के लगभग ऑयल लेंगे और अगर हम ग्राम से मोजे तो ये 200 ग्राम से 150 ग्राम ऑयल है और ऑयल की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसे हम थोड़ा गर्म कर लेंगे, अच्छी तरीके से गर्म करेंगे और फिर इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे, यानी हमें एकदम गर्म ऑयल नहीं चाहिए। और देखिए कैसी ये जो मसाला जो हमने पीस कर रखी है ना, पूरे किचन में इसकी खुशबू महक रही थी, इतनी अच्छी खुशबू का ये मसाला बनकर रेडी होता है। तो इस तरीके का हमें दरदरा चाहिए, एकदम हमें बारीक नहीं चाहिए, थोड़ा सा दरदरा चाहिए इस तरीके का। तो हम इस तरीके का पीस के साइड में रख लेंगे और फिर हमने जो कटी हुई हरी मिर्च है ना, तो वो हम ले लेंगे। फिर से हम आपको कहेंगे कि हरी मिर्च को जब वॉश करते हैं ना, तो वॉश करने के बाद में एक बार सुखा ले अच्छी तरीके से। अगर हमें ज़्यादा दिन तक ये अचार रखना है तो ये पॉइंट ज़रूरी है नोट करना। फिर से राई दाल डालेंगे। जब भी हम जैसे हमारे थाली में अचार ले तो राई दाल दिखनी चाहिए, बहुत अच्छी लगती है। और जो हाँ, गर्म किया हुआ ऑयल है ना, तो वो डालेंगे हम इसमें। ध्यान रखें कि एकदम गर्म नहीं चाहिए हमें, थोड़ा सा मामूली हमें गर्म चाहिए, जितना हमें उसमें हम हाथ डाल कर देख सके और हमारी उंगली इतना मतलब गर्म बर्दाश्त कर सके उतना हमें ऑयल डालना है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करना बहुत ज़रूरी। इस टाइम पे हम चख भी लेंगे, अगर इसमें नमक अगर थोड़ा बहुत कम ज़्यादा है तो हम इसमें चख भी सकते हैं। और इस टाइम पर अगर आपके पास में नींबू सत ना हो, यानी नीम जो सिट्रिक एसिड होता है वो ना हो, तो डेढ़ कप सिरका भी डाल सकते हैं, वरना तीन से चार लेमन को निचोड़ कर उसका रस भी डाल सकते हैं। तीन चीज़ों में से आपके पास में जो भी ऑप्शन अवेलेबल हो आप कर सकते हैं। और देखिएगा इस इसका कितना बढ़िया कलर आया। हमने एक ही पॉट में इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया, यानी पीस लिया और डाल दिया। कोई झंझट नहीं डबल से कोई चीज़ डालने की, ना इलायची डालने की, ना ज़्यादा स्पाइसेस डालने की, सिर्फ दो से तीन चीज़ों में ये बनकर रेडी होता है। और अब ऐसे हम सर्व करेंगे तो एक इस तरीके के जो बाउल होता है या कढ़ाई होती है सर्व करेंगे। और फिर हम एक जार लेंगे। तो हमें जो जार है ना कांच का, वो भी अच्छी तरीके से वॉश करना है। वॉश करने के बाद में इसे अच्छी तरीके से एक साफ़ कपड़े से पोंछना है, फिर सुखाना है और उसके बाद रखना है। ये पॉइंट हमें इसलिए करना है कि अगर हमें दो महीने दो महीने एक साल भर इस अचार को स्टोर करना है तो इतना प्रिकॉशन लेना बहुत ज़रूरी है। तो ये हम एक साल तक के अचार इंजॉय कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसमें अचार डालेंगे और एक स्पून से इस तरीके से दबो दबो कर इसमें भरेंगे ताकि ये ना एक से दो दिन में ही रेडी हो जाए। और सिर्फ ये एक ही दिन में रेडी हो जाता है, बहुत ही इंस्टेंट बनता है। अगर इसे हम एक दिन धूप दे देना तो एक दिन में ये बनकर रेडी हो जाता है और फिर सालों साल चलता है। तो I hope guys आपको ये बहुत ही ज़बरदस्त सी हरी मिर्च के अचार की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़।